तो दोस्तों, एक और नया दिन और मैं baljeet parmar हाजिर हूँ एक नई कहानी, एक नया किस्सा लेकर। आज आपको बताएंगे कि देश भर के बड़े वो लोग जो कहीं ना कहीं वांटेड हो जाते हैं, जिनको पूरे देश की पुलिस ढूंढने लगती है, तो आखिर में कहा यह जाता है कि वो शख्स ने Nepal में पनाह ले ली है। भगौड़ों का Nepal कनेक्शन अपने आप में बहुत बड़ा कनेक्शन माना जाता है, और ख़ास तौर पे तब जब तकरीबन हज़ारों लोग, इतनी बड़ी बड़ी एजेंसीज जिनके पास इतने साधन हैं कि वो किसी भी भगौड़े पे नज़र रख सकते हैं, उसके बाद भी ये कहना कि वो शख्स बॉर्डर क्रॉस करके Nepal चला गया, ये हमेशा क्यों होता आया है? और ये आज की बात नहीं है। बॉम्ब ब्लास्ट जो मुंबई में हुआ था, उसके बहुत सारे अक्यूज्ड वो Nepal से पकड़े गए। Nepal में बहुत बड़ा नेटवर्क है पाकिस्तान की आईएसआई का, उसी तरह इक्वली पावरफुल नेटवर्क है हमारी एजेंसीज का, भले माने या नहीं माने, लेकिन आईएसआई को काउंटर करने के लिए हमारा भी सेल वहाँ पे सक्रिय है। उसके बावजूद भी लोग कैसे Nepal पहुँच जाते हैं। लेटेस्ट एग्जांपल ले लीजिए, पंजाब में जो इतना बड़ा इशू हुआ हुआ है, 18 तारीख से आज तकरीबन 10वां दिन हो गया है, 11वां दिन रनिंग है। एक शख्स amritpal singh, वारिस पंजाब दे का लीडर, वो भगौड़ा चल रहा है। आज से 6-7 दिन की पुरानी वीडियोस उसकी सामने आ रही हैं, लेकिन इतने दिन गुजर जाने के बाद भी वो हमारी पुलिस, राज्य पुलिस और केंद्रीय एजेंसीज के रडार से बाहर क्यों है? अब देखिए घटनाक्रम, थोड़ी सी बात आपको बता दें इस केस की, फिर बताते हैं इसकी बैकग्राउंड, Nepal कनेक्शन का माना क्या है। 18 तारीख को अमृतपाल के खिलाफ पंजाब पुलिस एक बड़ा अभियान चलाती है। उसमें भी बहुत सारे किंतु परंतु हुए कि अगर उसको पकड़ना था तो 18 की और 17 की, 17-18 की रात को या 18 की सुबह को उसको उसके घर, उसके गांव जो अमृतसर में है, वो अपने घर पे था, वहाँ पे उसको क्यों नहीं पकड़ा गया।
हालाँकि उस गाँव के चारों तरफ पुलिस का पहरा था, निगाह रखी जा रही थी। साढ़े नौ बजे अठारह तारीख को वो आदमी अपने साथियों के साथ अपनी लग्जरी गाड़ियों में बैठ के, जिनमें एक मर्सिडीज एसयूवी थी, वो अमृतसर से निकलता है और जलंधर तक पहुँच जाता है। कोई उसको अरेस्ट करने की कोशिश नहीं करता। अचानक जालंधर में नाकेबंदी लगाई जाती है बहुत सी सड़कों पे और उसको ट्रेस भी कर लिया जाता है, उसके काफिले को घेर भी लिया जाता है। लेकिन एक फ्लाईओवर के नीचे, ब्रिज के नीचे पूरे का पूरा काफिला रुकता है, जिसमें आगे अमृतपाल की गाड़ियां होती हैं और पीछे पुलिस की, और उसके आगे भी पुलिस की गाड़ियां होती हैं। और उस ब्रिज के नीचे क्या होता है किसी को पता नहीं। चंद मिनटों के बाद यह खबर आती है कि जिस गाड़ी में amritpal singh बैठा था वो गाड़ी तो है, लेकिन amritpal singh गुम है, लापता है, कहाँ हवा में मिल गया। इतनी बड़ी पुलिस संख्या के होने के बावजूद भी वो आदमी निकलने में कैसे कामयाब हुआ। वहाँ से वो आदमी एक ब्रेजा गाड़ी में निकलता है, थोड़ी दूर जाके उस गाड़ी को छोड़ के वो कपड़े चेंज करता है, अपना हुलिया थोड़ा बगड़ बदलता है और एक मोटरसाइकिल लेके अपने साथी पपलप्रीत के साथ निकल पड़ता है। रास्ते में मोटरसाइकिल पंक्चर होता है, एक दूसरे गांव में पंक्चर लगवाया जाता है, तीन सौ रुपया उस आदमी को दिया जाता है और पंक्चर मोटरसाइकिल को एक रेडी पे रख के, थ्री व्हीलर पे रख के, जिसको जुगाड़ कहते हैं, ले जाया जाए। वो वीडियो वीडियो उसका वायरल हुआ। उसके बाद वो फिर पुलिस के घेरे को तोड़ता हुआ लुधियाना में पैदल फिर सीसीटीवी फुटेज में नज़र आता है। एक शख्स, और देखिए हर उसकी घटना सीसीटीवी कैमराज में कैद हुई है। लुधियाना से बस अड्डे के नज़दीक एक वहाँ भी फ्लाईओवर के पास वो सीसीटीवी नज़र आती है। अठारह तारीख को रात को वो आदमी पटियाला पहुंच जाता है। वहाँ अपने एक हितैषी के घर में निकलते हुए वहाँ से उन्नीस तारीख की उसकी फुटेज मिलती है कुरुक्षेत्र की, कुरुक्षेत्र के आगे शाहबाद की। उसके बाद कुरुक्षेत्र बस अड्डे की उसकी लोकेशन मिलती है, फिर सीसीटीवी सामने आ जाती है। उसके बाद आज 21 तारीख की उसकी एक सीसीटीवी दिल्ली से नज़र आती दिखाई जा रही है कि उस आदमी ने अपनी पगड़ी उतार के बाल खोल के रखे हैं और जैसे हिप्पी स्टाइल हुआ करता था एक समय में, बड़े बड़े बाल रखना था, काला चश्मा लगाना, और उस भेष में वो आदमी दिल्ली में नज़र आता है। और अब देखिए, ये 21 तारीख की वीडियो बनाई जा रही है, आज ट्वेंटी एट्थ ट्वेंटी नाइन्थ हो गई, लेकिन अभी तक अमृतपाल का कोई सुराग नहीं। अब एक दिन पहले एजेंसी की तरफ से खबर आती है कि उन्होंने Nepal सरकार को एक ख़त लिखा है, मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स ने, कि ये शख्स Nepal में हो सकता है, इस पे निगरानी रखी जाए और इसको वहाँ से किसी फ्लाइट में ना बैठने दिया जाए। और कल शाम को ये भी खबर आई कि शायद उसके पास एक दूसरा पासपोर्ट भी है जो उसने कहीं ना कहीं से किसी और नाम से या और पते से प्रोक्योर किया होगा, हासिल किया होगा। उस पासपोर्ट को इस्तेमाल करते हुए वो Nepal से बाहर कहीं और देश में जा सकता है। इन बीच में आप देखिए, अमृतपाल को पकड़ने के लिए पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, इन सब राज्यों की पुलिस एकदम चौकन्नी की गई थी, नाकेबंदी की गई थी और उसके पोस्टर बना के जिस किस्म का हुलिया वो बदल सकता है, उसकी सात आठ किस्म की तस्वीरें बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स बीएसएफ के जवानों को दी गई ताकि वो बॉर्डर क्रॉस नहीं कर सके। उसी किस्म की तस्वीरें सीमा सुरक्षा बल, हमारी वो फोर्स जो Nepal बॉर्डर पे तैनात है, उनको दी गई। और हमने टीवी पे देखा, आपने देखा, सबने देखा कि कैसे सीमा सुरक्षा बल के जवान उसकी तस्वीरें दीवारों पे या अपने नोटिस बोर्ड पे पेस्ट करते हुए दिखाई दे रहे हैं। और ये भी कहा गया कि हमने पूरे बॉर्डर को सील कर दिया है, कोई भी आदमी हमारी निगाह से बच के Nepal में एंटर नहीं कर सकता। लेकिन आज कहा जा रहा है कि अमृतपाल Nepal में। इसके साथ साथ उसके साथी दलजीत कलसी, जिसको गुरुग्राम से पकड़ा गया था और कहा गया था कि उस शख्स ने पिछले दो साल में उसके अकाउंट में 38 करोड़ रुपए की फंडिंग बाहर से हुई है। ये खुलासा भी हमारी एजेंसीज ने किया। उसके बाद उस आदमी को अरेस्ट किया गया और उसको एनएसए लगा के भेज दिया गया डिब्रूगढ़। थोड़ी सी बात और आपको बता दें कि इसके जितने साथी बड़े पकड़े गए हैं, सात आठ, सबके सबके ऊपर एनएसए लगा के आसाम में डिब्रूगढ़ जेल में भेजा गया है। पंजाब की जेल में किसी को नहीं रखा गया, उसके कारण कुछ और है, क्यों नहीं रखा गया। लेकिन Nepal कनेक्शन, इतनी सुरक्षा, चौकसी, सर्वेलेंस सब रखने के बाद भी अगर वो आदमी Nepal चला जाता है तो इसमें गलती किसकी है? हमारी हज़ारों की पुलिस फोर्स एक आदमी को ढूँढने में लगी है दस दिनों से, आज तक हाथ नहीं आया। क्या है ये सब Nepal कनेक्शन? जब आपको सबको पता है कि जब जो आदमी हमारी फोर्स से, पुलिस से भाग के देश छोड़ के जाना चाहता है तो सबसे बड़ा रास्ता Nepal ही होता है। क्यों उस बॉर्डर पे सुरक्षा पुख्ता नहीं की जाती? ये सबसे बड़ा सवाल है। ये बात नई नहीं है, मैं आपको बहुत पुरानी 65, 66 की बात करता हूँ, जब उस समय के पंजाब के मुख्यमंत्री प्रताप सिंह कैरों को दिल्ली से और जो हरियाणा में आते हुए राय के पास, जहाँ पे एक बहुत बड़ी स्पोर्ट्स कॉलेज है, वहाँ पे उसका मर्डर किया गया, former chief minister of Punjab और उसके साथियों का। और उसका जो सबसे मेन अक्यूज था सुच्चा सिंह, वो उसको उस समय के पंजाब के आईजी, तभी डीआई डीजीपी की पोस्ट नहीं होती थी, आईपीएस भी नहीं होता था, इंडियन पुलिस खाली आईपी के ऑफिसर होते थे, आईपीएस नहीं होता था। उसमें जो पंजाब के आईजी थे, पूरे स्टेट के इंचार्ज थे, जिसमें पंजाब, हरियाणा, हिमाचल सब साथ में आता था, वो खुद उसका पीछा करते हुए Nepal बॉर्डर से सुच्चा सिंह को पकड़ के लाए थे। और ये बात पूरे देश की अखबारों की सुर्खियां बनी थी कि पंजाब के डेयर डेविल आईजी आईजी ने, आईजीपी ने, इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस ने खुद पीछा करते हुए फॉर्मर चीफ मिनिस्टर के कातिल को Nepal बॉर्डर से पकड़ा। उनका नाम था अश्विनी कुमार, जो डीजी थे, जो आईजी थे उस समय।
उसके बाद ऐसा सिलसिला चला, हर बड़ा एक्यूज्ड जो भारत की पुलिस से, यहाँ के कानून से बचना चाहता था या चाहता है, वो Nepal चला जाता है। Nepal में उसको पनाह दी जाती है अपने लोगों से या पाकिस्तान की आईएसआई से जुड़े हुए लोगों से, अगर उनके तार कहीं ना कहीं पाकिस्तान से मिलते होंगे। वहाँ पे बहुत बड़ी संख्या में हिंदुस्तान के वांटेड Nepal में पनाह लेते रहे और उनको उस ज़माने में पनाह देने वाला एक कहीं का मेंबर पार्लियामेंट मिर्ज़ा बेग हुआ करता था, दिलशाद बेग। अब उस आदमी को रास्ते से हटाने के लिए हमारी एजेंसीज ने अंडरवर्ल्ड के लोगों की मदद ली, जिनमें बबलू श्रीवास्तव, अर्चना शर्मा, छोटा राजन के दो दर्जन के करीब लोग Nepal में जाके बैठे। अर्चना शर्मा ने मिर्ज़ा दिलशाद बेग को ल्योर किया, उसको बाहर निकाला घर से और उसको उसकी गाड़ी के पास छोटा राजन के लोगों ने गोलियां चला के मार दिया। तो ये इस किस्म के खेल Nepal में होते रहे। उसी तरह इंडियन मुजाहिदीन के तीन बड़े लीडर जो देश छोड़ के भाग चुके थे, उनको बड़े तरीके से हमारी एजेंसी Nepal से पकड़ के लाई। उसी तरह राकेश मारिया की किताब में एक चैप्टर में जिक्र है कि कैसे उन्होंने वांटेड क्रिमिनल्स को मुंबई से टीम भेज के अपने क्राइम ब्रांच के ऑफिसर्स की कैसे वो Nepal से उन लोगों को पकड़ के लाए। उस्मान उसका नाम था शायद। इस तरीके से बहुत बार वांटेड क्रिमिनल्स को कई बार Nepal सरकार की मदद के साथ, कई बार उनको बिना बताए बड़े तरीके से चुपके से निकाल के ले आए, लेकिन सिलसिला बंद नहीं हुआ। अभी भी एक अब बिहार का एक डॉन था बहुत बड़ा, बहुत साल पहले सेवेंटी, वो आदमी न बिहार में क्राइम करके नदी क्रॉस करके Nepal चला जाता था और जब माहौल शांत हो जाता था तो वापस बिहार एंटर कर जाता था। बिहार का एक एरिया भी Nepal के साथ लगता है। वो आदमी इतना पावरफुल था पॉलिटिकली, एक बार इंदिरा गांधी का वहाँ पे दौरा था, उस बिहार के एक हलके में, और उस शख्स ने एक सौ नई एम्बेसडर गाड़ियाँ उस काफिले में शामिल की थी अपने पैसे से खरीद के। इतना पावरफुल डॉन था वो, और वो आदमी पुलिस से बचने के लिए शरण Nepal में लेता था। तो दोस्तों, ये बॉर्डर्स की बात है। अब बॉर्डर्स की रक्षा कौन करता है? हमारी बीएसएफ, हमारी सीमा सुरक्षा दल, और पुराना तिब्बत जो था अब चाइना बॉर्डर हो गया पूरे का पूरा, वहाँ पे रक्षा करती है इंडो तिब्बतियन बॉर्डर पुलिस। और इसी तरह आसाम राइफल्स अपने असम में जो बॉर्डर लगता है बांग्लादेश के साथ, बर्मा के साथ, इस तरीके से अलग अलग फोर्सेस बॉर्डर्स की रक्षा करती है। तो ऐसे में क्या उन सुरक्षा दलों की, उन सुरक्षा बलों की कोई जवाब जवाबदेही नहीं होनी चाहिए कि कैसे इतना बंदोबस्त होने के बावजूद भी लोग बॉर्डर क्रॉस करके Nepal चले जाते। अब अगर तो इन लोगों की साठ-गांठ अच्छी है तो वो बच के निकल जाते हैं, नहीं है तो पकड़े जाएंगे और वापस भेज दिए जाएंगे। ये दूसरी बात है कि जब हमारी Nepal के साथ अच्छी दोस्ती थी, लेकिन पिछले कई सालों से Nepal का झुकाव चाइना के साथ ज़्यादा है, हिंदुस्तान के साथ कम है। कहीं ना कहीं आपसी डिफरेंसेस बढ़े हैं। जो लगता था कि एक हिंदू स्टेट Nepal, भारत में बीजेपी सरकार आने के बाद जो हिंदू सरकार कही जाती है उसके साथ वो तालमेल बढ़ेगा, दोनों देश दोनों देशों की दोस्ती और अच्छी होगी, लेकिन होता नज़र नहीं आ रहा। तो कहीं ना कहीं डिप्लोमेटिक लेवल पे या दोनों कंट्रीज़ के अपने अपने जीने के तरीके हैं, अपनी इंडिपेंडेंस बरकरार रखने के तरीके हैं, तो वो कहीं ना कहीं रोड़ा बन जाता है आपसी तालमेल और आदान प्रदान को लेकर। अब देखना होगा कि amritpal singh इतने दिनों से फरार है तो क्यों है, पकड़ा क्यों नहीं गया, लेकिन किसी ने कोई जवाबदेही नहीं दी। आज तक पंजाब सरकार ने उन ऑफिसर्स को नहीं पूछा जो अमृतपाल के काफिले के आगे और पीछे चल रहे थे, उनकी गैर हाजिरी में से वो आदमी गायब कैसे हो गया। और उसकी दलजीत, उसके दोस्त की पत्नी ने पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट में रिट डाली कि मेरे पति को और अमृतपाल जैसे उनके साथियों को कहाँ है पुलिस उसका पता बताए। उसमें एक रिट दूसरी और डाली गई थी अमृतपाल की तरफ से कि अमृत हैबियस कॉर्पस पिटीशन जिसको कहते हैं कि हमारा आदमी मिसिंग है और हमें शक है कि वो पुलिस के कब्ज़े में है, इसलिए हाई कोर्ट एक वारंट ऑफिसर नियुक्त करे जो उस आदमी को ढूंढ के अदालत के सामने पेश करे। आज पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट उस केस की सुनवाई भी थी और उसमें हाई कोर्ट ने अमृतपाल के वकील को पूछा कि आपके पास कोई सबूत है कि वो पुलिस के कब्ज़े में है, है तो कौन से पुलिस स्टेशन में है बताइए, हम अभी अपना एक वारंट ऑफिसर अपॉइंट करके आपके साथ भेजते हैं उसको पकड़ने के लिए, बचाने के लिए। लेकिन वकील ने पास कोई ऐसा सबूत नहीं था। दूसरी तरफ एक बड़ा चौंकाने वाला खुलासा पंजाब के एडवोकेट जनरल ने किया कोर्ट में, मिस्टर घई ने, कि हम अमृतपाल को पकड़ने के बहुत करीब हैं, बहुत उसके नज़दीक हैं। यही इसी किस्म के बयान इसके पहले भी तीन बार आ चुके हैं। जितना पुलिस कहती है उसके करीब है, वो आदमी उनसे उतना ही दूर जाता नज़र आ रहा है। हाई कोर्ट ने एडवोकेट जनरल को भी एक एफिडेविट फाइल करने के लिए कहा। अब पंजाब सरकार का ये कहना है कि वो हमारे कब्ज़े में नहीं है, वो वांटेड है और हम उसको जल्दी पकड़ लेंगे। लेकिन अभी दस दिन होने के बाद भी इतना शातिर आदमी पुलिस के शिकंजे से बचा है तो कैसे है? या इसके पीछे कोई एजेंसीज की अपनी प्लानिंग है? क्योंकि हर चीज़ का एक समय तय होता है। अगर इमीडिएटली उस आदमी को पकड़ा जाता तो शायद पंजाब में थोड़ी बदअमनी फैल सकती थी। उसके पहले जैसे अमृतपाल के एक साथी को छुड़ाने के लिए अमृतसर के एक पुलिस थाने पे अटैक किया गया और उसको छुड़ाने के बाद ही वो धरना उठाया गया। इस किस्म की हालात से बचने के लिए शायद पुलिस इतना बड़ा रिस्क नहीं लेना चाहती थी। ऐसा भी हो सकता है कि वो आदमी भगौड़ा तो ज़रूर है, लेकिन पुलिस की नज़रों के बाहर नहीं है। किसी ना किसी तरीके से उसके ऊपर निगरानी रखी जा रही है और जैसे ही मौका ठीक होगा, जैसे ही लगेगा कि अब इसको अरेस्ट करने से माहौल ख़राब नहीं होगा, अमन अमान में कोई दिक्कत नहीं आएगी, तो उसको पकड़ लिया जाएगा। आदमी कहीं भी हो, रस्सी अपने हाथ में रखते हैं। उसकी लोकेशन जो आ रही है ये बहुत इतना आसान नहीं है कि आदमी की पाँच दिन के बाद, छः दिन के बाद वीडियो की एक क्लिपिंग सामने आ जाती है। किसी को क्या मालूम कि ये अमृतपाल है कि नहीं है। इतना आराम से वो घूम रहा है, कोई उसको पहचानता नहीं। पाँच दिन के बाद वीडियो आ जाती है, क्लिपिंग आ जाती है जो वायरल हो जाती है। तो ऐसी बातें पुलिस की कारगुजारी पे शक भी खड़ी करते। आज मैं सुन रहा था, एक एडवोकेट एक चैनल पे कह रहे थे कि अमृतपाल पुलिस के कब्जे में है। मुझे बड़ी हैरानी हुई जब पढ़े लिखे लोग एडवोकेट हाई कोर्ट के उनको ऐसे बयान देते हैं तो वो माहौल को ख़राब करने वाले होते हैं। उनको तो मालूम होना चाहिए कि सीसीटीवी फुटेज लुधियाना, अमृतसर, पंजाब, जलंधर, कुरुक्षेत्र, दिल्ली, वो सामने आ रही है। तो वो कैसे कह सकते हैं कि अमृतपाल पुलिस के कब्जे में है? अब उनका ये तर्क था कि वो शायद जो आदमी दिखाया जा रहा है वो कोई डमी आदमी है, वो एक क्रिएट किया हुआ क्लोन है। एक ऐसी बातें अगर अज्ञानी लोग करें या जिनको कानून की समझ नहीं वो लोग करें तो समझ में आता है। एक पढ़ा लिखा प्रैक्टिसिंग एडवोकेट अगर वो ऐसी बातें करता है तो कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि एक नए किस्म का नैरेटिव क्रिएट करने की कोशिश की जा रही। अब नई बातें और सामने आ रही कि जो उसका मैनेजर एक किस्म का था दलजीत कलसी, जिसकी बात पहले की, वो आदमी पाकिस्तान के फॉर्मर आर्मी चीफ बाजवा के बेटे साद के साथ मिला हुआ था। साद बाजवा पाकिस्तान के आर्मी फॉर्मर आर्मी चीफ का बेटा दुबई में एक कंपनी चलाता है और ये दलजीत उस आदमी के साथ दुबई में जाके दो महीने तक रहा और वो मीटिंग, ये कहा जाता है, वो पंजाब के एक और वांटेड आदमी जिसका नाम लखबीर सिंह लंडा हरीके है, उसने करवाई थी। अब कहीं ना कहीं से टेररिस्ट, गैंगस्टर, इनका जुगाड़ आईएसआई के साथ मिला के ये नैरेटिव बनता नज़र आ रहा है कि ये सब लोग मिलके आईएसआई के इशारे पे पंजाब में बदअमनी फैलाना चाहते हैं। लेकिन इसके कितने पर्याप्त सबूत पुलिस के पास हैं जिनके बेस पे इस किस्म की बातें कही जाती हैं। एक मीडिया में माहौल बना हुआ है, खालिस्तानी खालिस्तानी ये बोल के लेकिन इन सबको कल अगर अमृतपाल पकड़ा जाता है या हाजिर हो जाता है, सरेंडर कर देता है, या जहाँ भी है जिस देश में उसको वहाँ से लाया जाता है, जब उसका केस कोर्ट में चलेगा ये सब बातें सिद्ध करनी पड़ेगी। कानून सुनी सुनाई बातों पे यकीन नहीं करता। किस किस्म की एविडेंस रखी जाएगी, खुलासा उस एविडेंस से होगा। लेकिन आज इतना ही काफ़ी। Nepal कनेक्शन बहुत बड़ा है। मुंबई अंडरवर्ल्ड के आधे अपराधी जो क्राइम करके पाकिस्तान या बैंकॉक या सिंगापुर या कनाडा कहीं भी गए हैं, उनमें से ज़्यादातर लोग वाया Nepal गए। तो कोई बड़ी बात नहीं है कि amritpal singh भी वहाँ पहुँच गया हो। वेट करते हैं आने वाले दिनों में कब वापस आता है, क्या इस केस में आगे और होता है। तब तक के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।